नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज की इस video में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि Clause क्या होते हैं और Phrase क्या होते हैं। जैसे कि हमने पिछली video के अंदर हमने रिलेटिव Pronoun स्टार्ट कर रखा है और उस रिलेटिव Pronoun की video के अंदर हमने who and whom इन दोनों कॉन्सेप्ट को या इन दोनों रिलेटिव Pronoun को हमने समझा था कि कहाँ हु लगेगा कहाँ हुम लगेगा। अब आगे चल के that relative Pronoun करना है, what relative Pronoun करना है और भी काफ़ी सारे रिलेटिव Pronoun हमें करने हैं, इनकी अलग-अलग से video आएगी। तो यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले मुझे कुछ कॉन्सेप्ट की ज़रूरत है, उसे मतलब कि वो जो कॉन्सेप्ट है वो Clause और Phrase से रिलेटेड है। जैसे Adjectival Clause क्या होते हैं, Adjectival Phrase क्या होते हैं, Adverbial Clause क्या होते हैं, Adverbial Phrase क्या होते हैं, Noun Clause क्या होते हैं, Noun Phrase क्या होते हैं। तो इन चीज़ों की मुझे ज़रूरत है क्योंकि ये जो कॉन्सेप्ट है मुझे आगे चल के इनके यूज़ करने। देखिए, अगर आपको रूल याद नहीं करने हैं, उनको समझना है, उनका लॉजिक आपको जानना है, तो ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वरना वही रहेगा ना कि किताबों में रूल्स लिखे हुए हैं उनको याद कर लीजिए, हाँ जब तक एग्जाम आएंगे अरे यार वो रूल क्या था, या तो उस चीज़ में रह लीजिए और ये कॉन्सेप्ट सीखिए ताकि आपकी जो प्रोबेबिलिटी है याद करने की वो काफ़ी टाइम तक बढ़ जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अच्छा, video की जो पीडीएफ है वो आप लोगों को टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो एक तरीके से आपको लिखना नहीं है, खाली आपको आराम से बैठ के सुनना है कि क्या बातें हो रही हैं, कहानी के तरीके से लीजिए इसको, इसको। ओके, स्टार्ट करते हैं। तो आज हम इसमें अपनी इस video में बात करेंगे Clause and Phrases की। अच्छा, कौन कौन से क्लोजेज होते हैं? देखिए, मुझे जरूरत है adjectival, adverbial, noun, phrases and clauses की। भैया Adjective क्या होती हैं? देखिए, Adjective मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं कि Adjective हम उसे कहेंगे जो Noun या Pronoun के बारे में बताए, उसको कहेंगे। Adverb किसको कहेंगे? Adverb उसको कहेंगे जो Verb के बारे में बताए। अच्छा, मैं लिख देता हूं ताकि आप लोगों को समझ में आती रहे कि Adverb उसको कहेंगे जो Verb के बारे में बताए, जो Adjective के बारे में बताए, जो खुद Adverb के बारे में बताए, तो इसको क्या कहेंगे हम? Adverb कहेंगे। और यहाँ पर Noun किसको कहते हैं? देखिए Noun तो देखिए आपको बताया था पांच टाइप के होते हैं, काम क्या करते हैं, मैंने ये सब चीजें भी डिस्कस की हुई हैं। तो सारा कुछ जो है मैंने अपनी पिछली प्रीवियस वीडियोस के अंदर मैंने डिस्कस किया हुआ है, उसकी अलग से मैंने प्लेलिस्ट बना रखी English Grammar करके, तो आप जाके वहां से इन सब वीडियोस को देख सकते हैं। ओके, तो हम करने क्या जा रहे हैं? देखिए, Phrase एंड Clause करने वाले हैं। पहले तो इन चीजों को समझिए, Clause होते क्या हैं और Phrase क्या होते हैं। देखिए, मुझे लगता है कि आप लोगों को Adjective, Adverb और Noun तो पता ही है, अब Phrase और Clause रह गए हैं कि Phrase क्या होते हैं सर, Clause क्या होते हैं। चलिए इनको और समझ लीजिए ये क्या होते हैं। पहले तो एक डेफिनेशन देखिए, इनकी डेफिनेशन क्या है। Clause किसको कहते हैं? A group of words that includes a subject and a verb. एक भैया जो संघ होता है वर्ड्स का, शब्दों का, जिसके अंदर हो क्या हो, एक सब्जेक्ट हो और एक Verb हो, तो उसको क्या कहेंगे? Clause कहेंगे।
क्लियर? अच्छा, सेकंड वर्ड चलते हैं, Phrase किसको कहते हैं? Phrase वो होता है the group of words is called a phrase. भैया अब इस ग्रुप में ना वर्ब होगी ना सब्जेक्ट होगी, बस शब्दों के कुछ भी सम-, समूह को आप ले लीजिए और उसको आप Phrase कह लीजिए। अच्छा, मैं समझता हूं कि आप लोगों को शुरुआत में समझ में नहीं आई होगी, अरे ये क्या है समझ में नहीं आ रहा, टेंशन नहीं लेने का है। ये स्टार्टिंग में आप लोगों को डेफिनेशन मैंने दिखा दी है, लास्ट में और डेफिनेशन दिखाऊंगा, लेकिन लास्ट तक पहुंचते पहुंचते आप चीजों, आप इन सब चीजों को अच्छे से समझने लग जाओगे कि क्या चीजें होती हैं। एक बार एग्जाम्पल के थ्रू इन चीजों को समझते हैं। आपके सामने कुछ सेंटेंसेस आए हुए हैं। सबसे पहले हम इन सेंटेंसेस की हेल्प से इन चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। हमारी पहले ट्रिक क्या रहती है इन सेंटेंसेस को करने की, जैसे हम करते आ रहे हैं कि हर सेंटेंस का हम एक्सरे करते हैं। एक्सरे बोले तो, अरे एक्सरे बोले तो हर एक वर्ड जो है, जैसे बॉय या इन या रेड या शर्ट, ये जितने भी वर्ड्स हैं इस सेंटेंस के अंदर, इनका एक एक हम इनमें जो ग्रामेटिकल नाम क्या है इनका, वो हम पता करते हैं। तो शुरुआत करते हैं अपने पहले सेंटेंस से। तो पहला सेंटेंस है the boy in the boy in red shirt, the boy in red shirt has sent this letter for you. जो लड़का है लाल शर्ट के अंदर, उसने भेजा है ये लेटर तुम्हारे लिए। अच्छा, अब यहां पर हमारी शुरुआत कैसे होती है वर्ब किसी भी सेंटेंस को ब्रेक करने की या उसका एक्सरे करने की, तो हम शुरुआत करते हैं वर्ब से। भाई वर्ब क्या है इस सेंटेंस के अंदर? इस सेंटेंस के अंदर सर वर्ब है सेंट, ये सेंट होगी आपके सामने वर्ब। अच्छा, ये होगी मेन वर्ब, ये क्या हो गया, हैज क्या हो गया, हेल्पिंग वर्ब। ये कॉन्सेप्ट भी मैंने आप लोगों को करवा रखा है, हेल्पिंग वर्ब क्या होती है, मेन वर्ब क्या होती है, सारी चीजें मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर रखी हैं। अच्छा, यहां पर होगी सेंट होगी मेन वर्ब, हैज होगी हेल्पिंग वर्ब। अब यहां पर ये जो सेंट है भेजने का काम किया किसने, लड़के ने किया, तो लड़का यहां पर क्या बनेगा, सब्जेक्ट बनेगा, Noun है, ठीक है, सब्जेक्ट बनेगा, Noun है, कॉमन है। अब ये दा क्या है, आर्टिकल है, इन चीजों को मैं लिख नहीं रहा हूं क्योंकि तीन ही आर्टिकल होते हैं हमारे सामने, ए एंड दा। तो बॉय यहां पर सब्जेक्ट हो गया, हैज यहां पर हेल्पिंग वर्ब होगी, सेंट यहां पर मेन वर्ब होगी। अब यहां पर सेंट क्या किया भैया, कुछ तो भेजा होगा उसने, भाई सेंट क्या किया, अरे सेंट किया उसने एक लेटर, उसने भेजा क्या, एक लेटर। भाई अब यहां पर देखो सब्जेक्ट कौन होता है, फिर से देख लो, सब्जेक्ट कौन होता है, डूअर होता है। सब्जेक्ट कौन होता है, डूअर होता है। और ऑब्जेक्ट कौन होता है, ऑब्जेक्ट कौन होता है, ऑब्जेक्ट होता है रिसीवर। ऑब्जेक्ट कौन होता है, रिसीवर होता है। अब यहां पर ये सेंड करने का काम किया किसने, इस सब्जेक्ट ने। सेंड किसको किया गया, भाई किसी चीज को तो किया होगा ना, ये काम किसके ऊपर हो रहा है, लेटर के ऊपर। तो लेटर यहां पर क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा, Noun है, ध्यान रखना, ऊपर लिख देता हूं एन यानी Noun, ये भी हो गया अपने सामने Noun. तो ये चीजें क्लियर होगी, इतना कर लिया हमने। The boy in red shirt has sent this letter for you. अब यहां जरा देखना ये दिस क्या कर रहा है भैया, ये दिस जो है वो इस लेटर के ऊपर डेमोन्स्ट्रेट कर रहा है नहीं कर रहा, भाई कौन सा लेटर है, ये वाला letter, this letter, that letter. तो ये जो वर्ड है इस लेटर को एक तरीके से क्वालिफाई कर रहा है। क्वालिफाई किस सेंस में कर रहा है, डेमोन्स्ट्रेट इशारा करके कर रहा है। तो ये हो गया डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव।
ये चीजें हो गई ना अपनी बेसिक मैंने आप लोगों को करवाई थी एडजेक्टिव की, उसके अंदर बताया था this that these those, इनका फंक्शन मैंने आप लोगों को बताया था, बहुत अच्छे से हमने चीजों को किया था, बेसिक के अंदर इतना अच्छे से किया था, सोचो डिटेल में आएंगे तो बहुत बढ़िया करने वाले हैं इसको। तो दिस यहाँ पे हो गया डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। भाई कैसे हो गया, क्योंकि ये Noun के बारे में बता रहा है। जो वर्ड Noun के बारे में बताए या Pronoun के बारे में बताए उसको एडजेक्टिव कहेंगे, ये रहा एडजेक्टिव। लेकिन एडजेक्टिव में भी कौन से टाइप का, डी, डी का मतलब होता है डेमोन्स्ट्रेटिव। डेमोन्स्ट्रेटिव का क्या मतलब होता है सर, संकेत करना, इस लेटर के ऊपर संकेत कर रहा है ये वाला लेटर, तो इसलिए हो गया डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। अब ये फोर क्या है, फोर होता है Preposition, Preposition यहां पर Preposition हो गया। अब Preposition के बाद जैसे मैंने कहा देखिए Preposition होता है, Preposition की एक रिक्वायरमेंट होती है, भैया जब भी हमको यूज करो तो हमरे बाद क्या यूज कर लो, भैया एक ऑब्जेक्ट यूज करो, सिंपल सी बात है। ऑब्जेक्ट बनने की पावर किसके पास है, ऑब्जेक्ट बनने की पावर या तो Noun के पास है या Noun के भाई Pronoun के पास है, दो लोगों के पास है। तो ये यू जो है वो Pronoun है, तो Pronoun हो गया, यहां पर फॉर Preposition का ऑब्जेक्ट बन जाएगा ये। आई बात समझ में? तो ये हो गया हमारे सामने इतनी चीजें क्लियर। अब यहां पर और रह गया इन क्या है, इन फिर Preposition है। अब Preposition के बाद Preposition आया तो Preposition बोलेगा लाओ मेरे लिए ऑब्जेक्ट लेके आओ। तो ये जो शर्ट है, ये जो Noun है, ये क्या काम कर सकता है भैया, आपको पता है ना Noun, फिर से मैं बता देता हूं, यहां पर लिखूंगा, यहां पर लिख देते हैं। देखिए Noun जो है वो पांच काम करता है, शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं, सब्जेक्ट बनने का, ऑब्जेक्ट बनने का, Preposition ऑब्जेक्ट बनने का, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का और ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का। अगर Noun ये काम कर रहा है तो Pronoun जो इसका भाई है वो भी तो ये काम करेगा ना। आई बात समझ में? अब यहां जरा देखो, boy in the boy in red shirt, in preposition होगी। अब इन Preposition आई तो Preposition बोलेगा लाओ मेरे लिए कोई ऑब्जेक्ट लेकर आओ। तो हम चले यहां पर, हमें शर्ट मिला, शर्ट जो है वो एक Noun है, इस Preposition का ऑब्जेक्ट बन जाएगा, तो Preposition का ऑब्जेक्ट ये बन गया। तो यहां पर हमने Preposition लिखा, यहां पर पी लिख देते हैं, ठीक है, समझ में आ जाएगा। Preposition का ऑब्जेक्ट हो गया। अब ये जो रेड है, रेड का मतलब यानी लाल, ये कर क्या रहा है? अरे सर ये शर्ट के बारे में बता रहा है। शर्ट के बारे में क्या बता रहा है? अरे शर्ट कैसी है, रंग बता रही है ना उसका, तो एक तरीके से क्वालिटी बता रही है, उसकी गुणवत्ता बता रही है। तो गुणवत्ता के मामले में लाल कलर उसका बताया जा रहा है। भाई यहां पर जो ये वर्ड है वो इस शर्ट के बारे में बता रहा है, यानी शर्ट क्या एक Noun है, और जो वर्ड Noun या Pronoun के बारे में बता दे तो उसको क्या कहते हैं, उसको सर एडजेक्टिव कहते हैं। तो ये हो गया एडजेक्टिव। अरे सर ये एडजेक्टिव में कौन से टाइप का होता है? अरे एडजेक्टिव में होता है क्वालिटेटिव एडजेक्टिव। क्वालिटेटिव एडजेक्टिव जो कलर बता रहा है, क्लियर। यहाँ पे तो क्वालिटेटिव एडजेक्टिव हो गया। तो ये चीज हो गई हमारे सामने। पहले सारे के सारे सेंटेंस हम ब्रेक कर लेते हैं, तो ये हो गया हमारा ब्रेक करने का सिलसिला। फिर हम आएंगे Clause के ऊपर भी आएंगे, Phrase के ऊपर भी आएंगे, सारी चीजें हम करेंगे। नेक्स्ट सेंटेंस पे चलते हैं। अच्छा इसकी हिंदी तो आती होगी ना, अभी मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में बताया दिया था। The boy in red shirt has sent this letter for you. वह लड़का जो the boy जो लड़का लाल शर्ट में है उसने भेजा है यह लेटर तुम्हारे लिए, ये खत भेजा है तुम्हारे लिए। नेक्स्ट सेंटेंस पे चलते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है The boy who is waiting outside is my cousin. अब यहां पर फिर से boy who is waiting outside, waiting ये क्या हो गई, मेन वर्ब हो गई। इज क्या हो गई, हेल्पिंग वर्ब हो गई। अब यहां पर इज होगी हेल्पिंग वर्ब, जैसे मैंने कहा सब्जेक्ट, हम हर एक सेंटेंस के अंदर सब्जेक्ट और वर्ब तो आएंगे ही आएंगे, मतलब सब वर्ब आएगी तो उसके लिए उसका सब्जेक्ट आना जरूरी है। तो ये वर्ब रही, इसके लिए सब्जेक्ट कौन बनेगा, ये हु, हु बनेगा यहाँ पर सब्जेक्ट। भाई साथ ही साथ कंजंक्शन का भी काम कर रहा है, ये हमने पिछली वीडियो के अंदर देखा है। देखिए अब वो सारी चीजें अगर मैं यहाँ बताने लग गया ना कि कैसे ये सब्जेक्ट का काम कर रहा है, कैसे हम इसको कंजंक्शन कहेंगे, तो वीडियो ना बहुत ज्यादा लेंथी हो जाएगी और मुझे ये Clause और Phrase कराने में इतना ज्यादा लेंथी वीडियो नहीं बनाना है। तो पिछली वीडियो का यार प्लीज देख लेना, आपको आपके कॉन्सेप्ट क्लियर करने हैं तो। अच्छा चलते हैं यहाँ पे। तो ये हु जो है वो एक रिलेटिव Pronoun है। रिलेटिव Pronoun Conjunction का काम करता ही करता है। दो मतलब कि कंजंक्शन, ये कैसे कंजंक्शन है, क्योंकि दो Clause को जोड़ने का काम कर रहा है। अभी समझो जरा, इस वर्ब के लिए सब्जेक्ट हो गया हु। अब यहां पर ये the boy, boy भी तो एक सब्जेक्ट है, the article आया हुआ है, Noun है यहाँ पे। अच्छा सर ये बॉय है तो इसके लिए वर्ब कहाँ गई, अभी तो आपने बोला ना, ये सब्जेक्ट नंबर दो मान लेते हैं, ये मेन वर्ब नंबर दो मान लेते हैं। अच्छा ये आउटसाइड क्या है, आउटसाइड है एडवर्ब। अच्छा ऊपर नहीं लिखते हैं, ऊपर थोड़ी सी गड़बड़ हो जाएगी, नीचे लिखते हैं इसके क्योंकि ऊपर मुझे काम है। यहां पर हो गया, हम लिखते हैं इसको एडवर्ब। ओके ये हो गया एडवर्ब ऑफ प्लेस कहेंगे इसको, एडवर्ब ऑफ प्लेस, आउटसाइड बाहर बता रहे हैं ना, एडवर्ब ऑफ प्लेस। अच्छा एडवर्ब ऑफ प्लेस बोला क्यों हमने, अरे बताओ जरा, यहां से हु से लेके आउटसाइड तक हम एक बार बात डिस्कस करते हैं। हु is waiting outside, अब ये जो आउटसाइड जो मतलब बाहर जो वेट कर रहा है, कहां वेट कर रहा है, बाहर वेट कर रहा है। ये जो आउटसाइड है वो किसको क्वालिफाई कर रहा है, इस वेटिंग को तो क्वालिफाई कर रहा है, इस वेटिंग को क्वालिफाई कर रहा है। वेटिंग क्या है, एक वर्ब है। और मैंने अभी थोड़ी देर पहले क्या बताया था, एडवर्ब उसको कहते हैं जो वर्ब के बारे में बता दे, जो खुद एडवर्ब के बारे में बता दे, जो एडजेक्टिव के बारे में बता दे। एडवर्ब जो है यहां पर वर्ब के बारे में बता रही है, तो इसलिए हम इसको एडवर्ब कहेंगे। अब प्लेस क्यों लिखा, क्योंकि ये जगह बता रही है। टाइम बताने वाले भी होती हैं एडवर्ब, मैनर यानी तरीका बताने वाली भी होती हैं एडवर्ब, डिग्री बढ़ाने वाली भी होती हैं एडवर्ब। वो चीजें हमने डिस्कस कर चुके हैं एडवर्ब की बेसिक में, आने वाली वीडियो के अंदर भी हम डिस्कस करते रहेंगे। अब यहां पर ये जो एडवर्ब है वो होगी एडवर्ब ऑफ प्लेस, इस वर्ब के बारे में बता रही है। अब यहां पर सब्जेक्ट नंबर दो मैंने लिख दिया, मेन वर्ब नंबर दो मैंने लिख दिया, ये सब्जेक्ट नंबर वन हो गया। अरे सर ये सब्जेक्ट हो गया तो इसके लिए वर्ब कहाँ है, ये रही सब्जेक्ट के लिए वर्ब यहाँ पर, तो ये होगी यहाँ पर मेन वर्ब नंबर फर्स्ट। वन कौन सी लिखी थी मैंने, ये लिखी थी, ठीक है, मेन वर्ब नंबर फर्स्ट। अच्छा इज माई कजन, अब आपको याद हो तो बहुत अच्छी चीज है कि जब भी जब भी जो इज है या कहूं जो बी की फॉर्म है, जब भी ये मेन वर्ब बन जाती है ना, जब भी ये मेन वर्ब बन जाती है तो ये क्या काम करने लग जाती है, इसके बाद हमेशा क्या आते हैं, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आते हैं, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आते हैं। तो ये जो कजन है ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, ये क्या है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है। क्योंकि सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट कहते हैं किसको, अरे सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट और सब्जेक्ट और सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट दोनों एक ही होते हैं। अरे ये बॉय कौन है, कजन है, कजन कौन है, ये बॉय ही है। अब ये माई जो है वो इस कजन के ऊपर Noun तो हो गया ना, ये Noun हो गया। अब ये जो माई जो है वो इस कजन के ऊपर अधिकार जता रहा है, नहीं जता रहा? अरे जता रहा है। अधिकार छोड़ो, मुझे एक बात बताओ, ये जो वर्ड है माई, इस कजन के बारे में बता रहा है, नहीं बता रहा? बता रहा है सर। अगर चीज बता रही है कुछ भी Noun या Pronoun के बारे में तो उस चीज को क्या कहेंगे, उसको कहेंगे हम Adjective. ये हो गया Adjective. सर Adjective में कौन से टाइप का? पोसेसिव Adjective, इसको हम कहते हैं पोसेसिव Adjective. ये वाला कॉन्सेप्ट हमने जब Pronoun की हमने video स्टार्ट की थी वहां डिस्कस किया था हमने। तो ये हो गया आपके सामने पोसेसिव Adjective. ये पूरा सेंटेंस ब्रेक हो गया हमारे सामने। नेक्स्ट सेंटेंस पे चलते हैं। अच्छा, इसकी हिंदी क्या है? The boy who is waiting outside is my cousin. वो लड़का जो बाहर वेट कर रहा है वो मेरा कजन है। ओके, अब कजन को आप हिंदी में जो मर्जी लेना चाहे ले सकते हैं। थर्ड सेंटेंस पे आते हैं। थर्ड सेंटेंस है I will call you at eight P M. I will call you at eight P M. मैं तुम्हें कॉल करूंगा कितने बजे? आठ बजे करूंगा। अब यहां पर विल क्या है? हेल्पिंग वर्ब है, मोडाल है ना ये। कॉल क्या है? मेन वर्ब है। भैया कॉल करने का काम करेगा कौन? ये आई करेगा, तो आई क्या बनेगा? सब्जेक्ट बनेगा। अब यहां पर कॉल किया किसको? रिसीवर कौन बनेगा? यू बनेगा, तो you object बनेगा। एट क्या है? Preposition है। अब Preposition बोलेगी लाओ भाई मेरे लिए, मेरे लिए तो एक ऑब्जेक्ट लेके आओ, तो ये जो ये एट पी एम है ये क्या बन जाएगा? ऑब्जेक्ट बन जाएगा। किसका? इस एट Preposition का। आई बात समझ में? तो ये हो गया आपके सामने Preposition का ऑब्जेक्ट एट पी एम। सेंटेंस हो गया। आगे चलते हैं। Next sentence, I will call you, I will call you when I reach Delhi. मैं कॉल करूंगा जब मैं दिल्ली पहुंच जाऊंगा। मैं कॉल करूंगा जब जब मैं दिल्ली पहुंच जाऊंगा। तो I will, will हो गया यहाँ पे फिर से help verb, helping verb, call होगी मेन वर्ब। अच्छा कॉल करेगा कौन? आई। आई क्या बनेगा? सब्जेक्ट। क्यों बनेगा? क्योंकि डूअर है। भाई कॉल किसको करोगे? यू को। तो यू क्या बनेगा? ऑब्जेक्ट। क्यों बनेगा? क्योंकि रिसीवर है। अच्छा यहां पर I reach Delhi, तो यहां पर ये एक और मेन वर्ब नंबर दो होगी, आई सब्जेक्ट होगी, I reach Delhi, Delhi क्या बनेगा? यहां पर इस रीच वर्ब का ऑब्जेक्ट बनेगा। अभी आते हैं, देखिए मैंने अपनी पिछली वीडियोस में एक बात आप लोगों को बोली थी कि वर्ब से वर्ब से अगर आपको पता करना हो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट का तो व्हाट या हुम का रिप्लाई ले लो। भाई आए यहां पर तेरा देखो सेंट, सेंट what, यहां पर आप इस वर्ब के बाद व्हाट लिखेंगे तो आपको रिप्लाई मिलेगा सेंट what, क्या भेजा, लेटर भेजा। अगर आप वर्ब से व्हाट या हुम का रिप्लाई लेते हैं तो आपको क्या मिलता है, ऑब्जेक्ट मिलता है। आपको क्या मिलता है, ऑब्जेक्ट मिलता है। अभी अगर काफी सारे बच्चों ने वो कॉन्सेप्ट याद है तो आप पूछोगे सर आपने I reach Delhi में जो रीच ये बात की जो दिल्ली लगा रखी है आपने इसको ऑब्जेक्ट कैसे बना दिया, क्योंकि रीच से तो हम व्हाट रख रहे हैं तो रिप्लाई तो नहीं मिल रहा। हाँ I reach where, तो वेयर का रिप्लाई जरूर मिल रहा है, और जब वेयर का रिप्लाई मिलता है तो एडवर्ब होती है। तो आप इसको ऑब्जेक्ट क्यों बना रहे हो भैया, Noun तो है माना आपने, लेकिन रीच वर्ब के बाद तो ये तो व्हाट का रिप्लाई नहीं है, हुम का रिप्लाई नहीं है, ये तो वेयर का रिप्लाई है। तो वेयर का रिप्लाई है तो आप इसको रीच वर्ब का ऑब्जेक्ट बना कैसे दिया? तो इस चीज को ध्यान से रखना। देखिए ये जो कॉन्सेप्ट मैंने आप लोगों को बताया था ना व्हाट या हुम का, ये एक तरीके से चलाने के लिए था। आज आप चल चुके हैं, आपको नया कुछ जानने की जरूरत है। हमेशा ही ये जो चीजें हैं व्हाट या हुम, मैंने वहां पर एक बात बोली थी, ये टेम्पररी तौर पर है। भाई ये जो चीजें हैं वो टेम्पररी तौर पर है। आने वाले टाइम में आपको अपनी डेफिनेशन के अंदर जो ऑब्जेक्ट होता है उस डेफिनेशन के अंदर बहुत सारे कॉन्सेप्ट डालने पड़ेंगे और वो धीरे-धीरे हम डालते चलेंगे। आज ये चीज सीख रहे हैं, जरूरी नहीं कि व्हाट या हुम से ही अगर वर्ब का रिप्लाई मिल रहा है तभी वो ऑब्जेक्ट कहलाएगा, नहीं हो सकता। अब यहाँ जरा देखो यार, I reach Delhi. अब मैं एक चीज और दिखा देता हूँ, ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। रीच और एंटर वर्ब क्या होती है, वो ट्रांजिटिव वर्ब होती हैं। इनके बाद जो Noun आता है वो इनका ऑब्जेक्ट बनता ही बनता है, तो ये चीज ध्यान रखनी है। अब ये जो ट्रांजिटिव वर्ब है, ट्रांजिटिव वर्ब क्या होती है? ट्रांजिटिव वो वर्ब होती है जो अपने लिए अपना ऑब्जेक्ट हंड्रेड परसेंट मांगती है। ट्रांजिटिव वर्ब क्या होती है? जो अपने लिए अपना ऑब्जेक्ट हंड्रेड परसेंट मांगती है। ये रीच वर्ब है, अपने लिए अपना ऑब्जेक्ट मांगेगी तो दिल्ली इसका ऑब्जेक्ट बनेगा यहाँ पर। अब यहाँ पर चीज ध्यान रखनी है अपने को। अच्छा व्हेन क्या है? व्हेन होगी यहाँ पर कंजंक्शन। कंजंक्शन कैसे? दो चीजों को जोड़ रही है, एक ये Clause है और एक ये Clause है। Clause कहते किसको है? देखिए Clause उसको कहते हैं जिसमें सब्जेक्ट और वर्ब आ जाए। देखिए ये Clause हो गया, इसमें सब्जेक्ट आया हुआ और वर्ब आई हुई। यहां पर एक प्रिंसिपल Clause होता है, एक सब, सबऑर्डिनेट Clause भी होते हैं, ठीक है, वो अलग डिस्कस कर लेंगे हम कभी, बट ऐसा समझो Clause उसको कहते हैं जिसके अंदर एक सब्जेक्ट आ जाए और एक वर्ब आ जाए। ओके, तो ये चीजें हमने ब्रेक कर ली। अब बात करें कि अब Adjectival Clause क्या होते हैं, Adjectival Phrase क्या होते हैं सर, उनके बारे में। चलो कलर कौन सा लें, ग्रीन ले लेते हैं। अब यहां पर पहले सेंटेंस पे आते हैं, the boy in red shirt has sent this letter for you. अब जरा एक चीज यहां पर देखोगे, ये जो इन से लेके ये शर्ट तक, मैं इन से लेके ये जो शर्ट तक है, ये वाली चीज, एक चीज बताओ, ये जो वो, ये जो तीन शब्द हैं वो किसके बारे में बता रहे हैं? The boy in red shirt has sent this letter, ये जो इन रेड शर्ट है वो किसके बारे में बता रहे हैं सर? ये बॉय के बारे में बता रहे हैं, बॉय के बारे में बता रहे हैं, इस लड़के के बारे में बता रहे हैं। ये लड़का क्या एक Noun है। अब कुछ वर्ड्स एक Noun के बारे में बताएं तो उसको क्या कहते हैं?
Adjective, adjectival phrase, ये चीज है आपके सामने। Phrase क्यों बोला, Clause क्यों नहीं बोला? क्योंकि इसके अंदर ना कोई सब्जेक्ट आ रहा था ना कोई इसमें वर्ब आ रही थी, इसलिए हमने इसको क्या बोला, Phrase बोला। भाई सिंपल सी बात है, एडजेक्टिव उसको कहेंगे जो एक सिंगल शब्द बता दे, या फिर एडजेक्टिव उसको भी बोलेंगे जो कुछ शब्द मिलकर Noun के बारे में बता दे। समझो जरा, एक Noun है, इसके बारे में अगर कोई एक, एक सिंगुलर, एक पर्टिकुलर शब्द, एक शब्द ही इस Noun के बारे में कुछ बता रहा है तो उसको हम एडजेक्टिव बोलेंगे। अब कुछ शब्द मिलकर, कुछ झुंड मिलकर इस Noun के बारे में बता रहे हैं तो उसको Phrase बोल देंगे, अगर उसके अंदर कोई वर्ब नहीं आ रही होगी। उसी को हम Clause बोल देंगे इस Noun के बारे में अगर कुछ बता रहा है, अगर उसके अंदर वर्ब आ रही होगी। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, एक ही लाइन का कॉन्सेप्ट है। I hope so ये चीजें आप लोगों को समझ में आ रही होंगी। समझ में आ रही है तो बहुत अच्छी चीज है, नहीं आ रही तो नीचे कमेंट बॉक्स, मतलब वो ओपन रहता है, कोई क्लोज नहीं है, उसमें कमेंट करके पूछना कि सर ये है क्या, अगर नहीं आई। और फिर भी आप लोगों के सामने तो फ्री ऑफ कॉस्ट video है, अरे रिपीट कर करके देखो, चीजें समझ में आएंगी। ऊपर से आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया है वो टेलीग्राम का, जब वहां से जाके आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, लिखने की जरूरत नहीं है, आपको बस समझना है। कहीं क्या होता है ना, बच्चे लिखने में अपना टाइम लगाता है, वो ध्यान नहीं देता वहां पर, इसलिए मैंने लिखने का काम ही आपका हटा दिया। सिर्फ और सिर्फ आप ध्यान दें यहां पर, आपको समझ में आए कि बात क्या हो रही है। ओके, आगे चलते हैं। तो ये जो इन रेड शर्ट है वो इस बॉय के बारे में बता रहा है, तो इसको हमने बोला adjectival phrase. Phrase क्यों बोला? क्योंकि इसके अंदर कोई वर्ब नहीं है, कोई सब्जेक्ट नहीं है। एडजेक्टिव क्यों बोलते हैं? क्योंकि बहुत सारी चीजें शब्द मिलकर इस Noun के बारे में बता रही हैं, इसलिए हमने इसको बोल दिया। अभी कुछ बच्चे सोचेंगे सर ऐसे तो हम हर चीज को करने लगेंगे। देखिए कॉन्सेप्ट की मुझे रिक्वायरमेंट है इसलिए मैं बता रहा हूं, कहां पर क्या करना है वो आने वाले टाइम में मैं बता दूंगा खुद। अभी आप लोगों को जितना समझा रहा हूं उतना समझना है, आगे भागने की कोशिश नहीं करनी है, क्योंकि आगे भागेंगे आपको पता नहीं है रास्ता कैसे, गिर जाएंगे और चोट बहुत भयंकर लगेगी फिर वहां पे। अभी मेरा एक काम कर लिया, आगे अंधेरा ही है, मुझे पता है रास्ता कहां पर है, मेरे पीछे पीछे चलते रहिए। एक टाइम आएगा कि आप लोगों को बिल्कुल आपका रास्ता एकदम क्लियर होगा, आप आराम से उस रास्ते पे चलिए, भागिए, जो मर्जी करना वो करिए। क्लियर? तो ये जो इन रेड शर्ट है वो हो गया आपके सामने, क्या हो गया, adjectival phrase हो गया। अब आगे चलते हैं। The boy who is waiting outside is my cousin. अब ये who is waiting, ये बॉय कौन सा वो बॉय भाई, कौन है मेरा कजन? भाई हर कोई कजन है क्या? हर कोई मेरा भाई है? जैसे आप सुन रहे हैं video तो क्या आप मेरे भाई हैं? हैं? क्या आप मेरे कजन हैं? नहीं भाई, कौन है कजन? स्पेसिफिक होगा ना कोई। अरे जो वेट कर रहा है, कहां वेट कर रहा है? जो आउटसाइड वेट कर रहा है, जो वेट कर रहा है आउटसाइड, वो मेरा कजन है। ये हु से लेके ये आउटसाइड तक ये जो शब्द हैं वो इस Noun के बारे में बता रहे हैं, इस Noun के बारे में बता रहे हैं, इसलिए इसको बोलेंगे एडजेक्टिव। अब ये बहुत सारे शब्द हैं तो इसलिए इसको adjectival phrase बोले या Clause, इसके ऊपर बात करते हैं। Adjectival phrase बोलेंगे अगर इसमें कोई सब्जेक्ट या कोई वर्ब नहीं होगी, लेकिन इसके अंदर सब्जेक्ट है, ये रहा, इसके अंदर वर्ब है, ये रही, तो इसको क्या बोलेंगे, एडजेक्टिव Clause.
आई बात समझ में क्या बोला मैंने? ये हो गया who is waiting outside adjectival clause. अच्छा सर ये करवा क्यों रहे हो? देखिए अभी कॉन्सेप्ट मुझे करवाना है, अभी थोड़ा सा ध्यान रख, मतलब कि अपने आप को शांत रखने की कोशिश करो, पेशेंस बनाए रखो। इसी video के लास्ट में चलते चलते आप लोगों को समझ में आ जाएगा मैं ये चीजें करवा क्यों रहा हूँ। आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करवाने के लिए ही चीजें यहाँ पर हो रही हैं। आगे चलते हैं, आगे इस सेंटेंस बोला गया I will call you at eight P M. अच्छा एक बात सोचो, I will call you अगर एट एट पी एम की जगह मैं अगर टुमारो कर देता तो मुझे बताओ, तो क्या आप ये बता नहीं सकते ये जो टुमारो है वो एडवर्ब है? क्योंकि ये जो कॉल का टाइम बता रहे हैं, भाई कब कर लोगे? भाई कल कर लूंगा ना कॉल तुमको। ये जो टुमारो है वो इस कॉल का टाइम बता देती, लेकिन यहां पर मैंने इस टुमारो की जगह एट एट पी एम कर लिया, बात तो वही होगी ना। तो ये जो एट से लेके एट से लेके एट पी एम तक है, ये एक तरीके से टाइम ही तो बता रहा है। किसका? इस कॉल करने का टाइम बता रहा है, इस कॉल करने का टाइम बता रहा है। तो ये हो गया जो एक वर्ब के बारे में, कॉल क्या एक वर्ब है, तो इसको क्या कहेंगे? एडवर्ब कहेंगे। अब बात आती है एडवर्ब कहेंगे, एडवर्ब में Phrase कहेंगे Clause कहेंगे। अगर एक शब्द होता तो एडवर्ब बोल देते, लेकिन यहाँ पर तो दो तीन शब्द हो गए, तो इसलिए यहाँ पर इसको या तो Phrase बोलेंगे या तो Clause बोलेंगे। सवाल उठता है कि Phrase कहें या Clause कहें। देखिए Phrase उसमें वो कहते हैं जिसके अंदर कोई सब्जेक्ट या वर्ब नहीं है, Clause उसको कहेंगे जिसके अंदर सब्जेक्ट और वर्ब हो, लेकिन यहाँ पर ना तो सब्जेक्ट है ना वर्ब है, इसलिए इसको हम क्या कहेंगे? Phrase. इसको हम कहेंगे Phrase, Phrase ऑफ टाइम। ध्यान रखना, आप इसको और भी ज्यादा मतलब कि स्पेसिफिक कर सकते हैं किसमें है। ओके, अच्छा आगे चलते हैं। I will call you at when I reach Delhi. भाई I will call you, अब अगर मैं यहां पे ये लिखा होता I will call you tomorrow, फिर से वही चीज ले लो ना, मैं तुम्हें कल कॉल करूंगा, मैं तुम्हें कल कॉल करूंगा। I will call you soon, मैं तुम्हें बहुत जल्दी कॉल करूंगा। तो अगर इस कॉल you मतलब यहां पर यू के बाद अगर कुछ शब्द लिखा होता, सून लिखा होता, टुमारो लिखा होता, तो आप समझ जाते अरे ये तो कॉल को स्पेसिफिक कर रहा है, कॉल के बारे में बता रहा है, उसका टाइम बता रहा है। तो ये जो चीजें होती तो आप फट नहीं पहचान जाते। अब उसी की जगह ये when I reach Delhi ये चीज लिखी हुई है। एक्चुअल में ये वाले जो शब्द हैं वो भी तो यही बता रहे हैं ना, ये जो शब्द है वो भी तो यही बता रहे हैं। किसके बारे में? इस कॉल के बारे में। भाई कब कॉल करोगे? अरे मैं तब कॉल करूंगा जब मैं दिल्ली पहुंच जाऊंगा। जब मैं जब कॉल करूंगा जब मैं दिल्ली पहुंच जाऊंगा। ये एक तरीके से जगह बता रहे हैं कॉल करने की, कब? जब दिल्ली पहुंच जाऊंगा। है तो ये कॉल के बारे में बताने वाला, तो ये कहलाएगा एडवर्ब। एडवर्ब क्या है? Clause या Phrase? Clause है क्योंकि इसके अंदर वर्ब भी आई और सब्जेक्ट भी आया। क्लियर? अब एडवर्ब, Adverbial clause of place, जगह बताया। ओके, तो ये चीजें होगी हमारे सामने। अब फिर से समझो जरा, अब यहां पर जो चीजें हैं, मैंने आप लोगों को ये adverbial clause, adverbial phrase, adverbial adjectival clause, adjectival phrase, ये चीजें बताई हैं वो एक कॉन्सेप्ट समझाने के लिए बताई हैं। हर सेंटेंस में आप लोगों को ये adjectival clause, adjectival Phrase छांटने की जरूरत नहीं है। कहां जरूरत पड़ेगी वो मैं बता दूंगा।
अभी ये कॉन्सेप्ट क्यों बता रहा हूं उसके पीछे भी रीजन है। अभी बस थोड़ा सा अपने आप को होता है ना कि शांत करके रखो यार। आने वाले सब इसे वीडियो के अंदर ही, आने वाले टाइम में ही, मतलब कुछ ही देर में आप चीजें आपके सामने सारी चीजें क्लियर होंगी। ये चीजें क्लियर हुई, उम्मीद करता हूं कि सारी चीजें आपको क्लियर हो रही होंगी। नहीं हो रही हैं तो भाई लिखो ना, क्या दिक्कत आ रही है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, मतलब कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्या टेली वो टेलीग्राम का इनाम आ रहा है बार बार, कमेंट सेक्शन ऑन है, अपनी जो क्वेश्चंस हैं वहां लिखो, जो दिमाग में जो हलचल चल रही है वो लिखो उस चीज को। और ध्यान रखना ये जो रीच और एंटर वर्ब होती हैं ये क्या होती हैं आपके सामने, ट्रांजिटिव वर्ब होती हैं, इनके लिए उनका ऑब्जेक्ट आना ही जरूरी होता है। अब इससे काम नहीं चलेगा कि जो वर्ब होती है, जो वर्ब होती है उससे व्हाट या होम का ही रिप्लाई लो तभी आपको ऑब्जेक्ट मिलेगा, जरूरी नहीं है। ओके, अब थोड़ा सा और आगे चलते हैं, इस कॉन्सेप्ट को और अच्छे से समझते हैं। देखिए कॉन्सेप्ट के ऊपर मैं टाइम लगा रहा हूं क्योंकि चीजें मुझे अच्छे से करवानी है। चलते हैं यहाँ पर आपके सामने। He has faced all the challenges like a man. अच्छा, इसमें कैसे करना है भाई, फिर से वही कॉन्सेप्ट रहेगा हमारा। पहले तो एक बार इन सभी सेंटेंसेस को ब्रेक कर लेते हैं। सेंटेंसेस को ब्रेक करेंगे तो he has faced, faced यहाँ पर आपके सामने क्या हो गया, वर्ब होगी। He has faced verb है, मेन वर्ब होगी, एम लिख दिया मैंने। हैज क्या है, हेल्पिंग वर्ब होगी। फेस्ड किसने किया भैया, he has faced, faced कर चुका है, कौन कर चुका है, ही कर चुका है, तो ही क्या बनेगा, सब्जेक्ट बनेगा, Pronoun है, थर्ड पर्सन है। फेस्ड what, क्या फेस किया उसने, उसने चैलेंजेस फेस्ड किए, तो चैलेंजेस क्या है यहाँ पर, ऑब्जेक्ट है, रिसीवर है इस फेस करने का। क्लियर। अब यहाँ पर the article है, कितने चैलेंजेस थे, सारे के सारे थे। एडजेक्टिव है, इस Noun के बारे में बता रहा है, एडजेक्टिव हो गया। एडजेक्टिव में भी अगर पूछे कौन सा, तो क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव बोल दो, क्वांटिटी बताने वाला। अब यहां पर आते हैं लाइक क्या है। देखिए अब लाइक के ऊपर दो चीजें आती हैं सर। लाइक एक तो वर्ब होती है, ठीक है, दो चीजें होती हैं लाइक से रिलेटेड, एक तो या तो Preposition बनेगी या एक वर्ब बनेगी। बच्चों ने वर्ब सुनी हुई होती है लेकिन Preposition भी होती है। अब ये वर्ब क्यों नहीं है अभी समझो जरा। अब अगर वर्ब होती ना तो वर्ब का मतलब क्या होता है यहाँ पे, पसंद करना। वर्ब होती तो वर्ब का मतलब होता पसंद करना। अब जरा एक चीज देखो इस सेंटेंस के अंदर, he has faced all the challenges like a man, उसने सभी चैलेंजेस को है ना फेस किया एक मर्द के तरीके से, एक आदमी के तरीके से उसने चैलेंजेस को फेस किया है। अब यहां पर जो है वो फेस करने का काम कर रहा है ही, क्लियर। अब यहां एक चीज देखें तो ये जो सेंटेंस है वो है प्रेजेंट, प्रेजेंट के अंदर, प्रेजेंट परफेक्ट के अंदर। अब अगर ये प्रेजेंट परफेक्ट के अंदर है, अगर आप इसको वर्ब मानोगे तो ही जो है वो सिंगुलर है, तो वर्ब भी इसके साथ सिंगुलर आनी थी, यानी यहां पर लाइक्स आना था।
तो ये नहीं है क्योंकि यहां पर लाइक लिखा हुआ है। एक तो चीज ये क्लियर होगी। ओके, तो मैं इसको रफ कर रहा हूं इस लाइक को। ओके, अब यहां पर ये चीज हमने समझी, ये लाइक जो है वो यहां पर वर्ब नहीं है, क्योंकि अगर ये वर्ब है तो इसका मतलब है यहां पर पसंद करना। He has faced all the challenges, भाई वो उसने सारे चैलेंजेस फेस किए। लाइक ए मैन, पसंद करता आदमी को। भाई इस सेंटेंस का कोई मीनिंग बना क्या? सेंटेंस उसको कहेंगे जिसमें ग्रामेटिकली चीजें तो ठीक हों, साथ ही साथ उसका मीनिंगफुल होना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। वो एक मीनिंग कन्वे करे वहां पे, लेकिन कोई मीनिंग कन्वे नहीं करेगा अगर इसको आप वर्ब बना लेंगे। वर्ब बनाने का मतलब होता है इसको पसंद करना। एक तो ये चीज। दूसरी दिक्कत हमने ये देखी, भैया जो लाइक है, लाइक्स नहीं लिखा हुआ है क्योंकि सेंटेंस जो है वो प्रेजेंट में है, प्रेजेंट में सब्जेक्ट क्या है यहाँ पे सिंगुलर है, सिंगुलर के साथ यहाँ पर लाइक्स आना था। तो ये चीजें देखी, यहाँ पर लाइक जो है वो वर्ब नहीं है। तो सर ये क्या है? अरे कहा ना, ये जो लाइक है वो दो काम कर सकता है, एक तो Preposition बन सकता है और ये एक वर्ब भी बन सकता है। और जब ये Preposition होता है तो Preposition बनता है तो इसको कहते हैं तब यहाँ पर तुलना करने के लिए आता है। जब ये Preposition होता है तब तुलना करने किस तरीके से, भैया एक आदमी के तरीके से उसने इन सब चैलेंजेस को फेस किया। तो लाइक यहाँ पे Preposition है, और Preposition आएगी तो Preposition के बाद क्या आते हैं, ऑब्जेक्ट आते हैं, तो ये ऑब्जेक्ट बनेगा मैन, इस Preposition का ऑब्जेक्ट बनेगा ये मैन। ओके, और जब वर्ब होती है तो वर्ब में इसको कहा जाते हैं इसको पसंद करना। क्लियर? वर्ब जब बनती है तो वर्ब में इसका मतलब हो जाता है पसंद करना, और हमें ऐसा कोई मीनिंग चाहिए नहीं यहाँ पर पसंद करने वाला। क्लियर? अब यहाँ हो गया तुलना करना, Preposition का मतलब अगर ये Preposition बनती है और वर्ब बनती है तो इसका मतलब पसंद करना। और अब आपको पता चल गया कि यहाँ पर जो लाइक है वो एक Preposition होगी। सेंटेंस क्लियर है अभी? आगे चलते हैं, एक बार सारी चीजें ब्रेक कर लेते हैं, एक बार सारी चीजें हमारे सामने आ जाएंगी ना, तब आपके सामने फिर हम adjectival clause, adjectival phrase को फिर से लेके आएंगे। Second sentence, I met him at I at नहीं था, I met him at the station. Met क्या होगी यहाँ पे? वर्ब होगी। ये आई क्या होगा? सब्जेक्ट हो गया। मेट किससे मिले भैया? हिम से। हिम क्या बनेगा? ऑब्जेक्ट बनेगा। एट क्या है? Preposition है। स्टेशन क्या है? इस Preposition का ऑब्जेक्ट है। दा क्या है? आर्टिकल। अच्छा ये चीजें ध्यान रखना, ये दा आर्टिकल हो गया, यहाँ पर ए आर्टिकल हो गया, ये ए एन और दा, ये तीन आर्टिकल होते हैं, इन चीजों को ध्यान रखना। मैं लिख नहीं रहा हूं क्योंकि ज्यादा ही होच-पोच हो जाएगा यहाँ पर। अब यहां पर देखो, I met him at the station, at preposition, station इस Preposition का ऑब्जेक्ट, मेट वर्ब होगी, हिम ऑब्जेक्ट हो गया, आई सब्जेक्ट हो गया। क्लियर? लास्ट सेंटेंस पे यानी थर्ड सेंटेंस पे चलते हैं। I saw Rohan where we met yesterday. Verb क्या है यहाँ पे? सो होगी, सो यहाँ पर होगी वर्ब। भाई किसने देखा? आई, तो आई क्या बनेगा? सब्जेक्ट। किसको देखा? देखने का काम किसके ऊपर हुआ? रोहन। रोहन क्या बनेगा? ऑब्जेक्ट बनेगा।
वी क्या है, मेट क्या है, यस्टरडे क्या है। मेट एक और वर्ब होगी, वर्ब नंबर दो होगी। वी क्या है भैया, इस मेट से मिलने वाला, फिर से मतलब कि इस मेट को करने वाला काम ये वी कर रहे हैं, तो वी यहाँ पे सब्जेक्ट हो गया। अब यहाँ पर कब मिले भाई, यस्टरडे, तो यस्टरडे जो है वो एडवर्ब है, टाइम बता रहा है, इस मेट का मतलब मिलने का काम यस्टरडे। वेयर क्या है, दो Clause हैं, देखिए दो Clause कैसे पता चला, सब्जेक्ट नंबर दो, मेन वर्ब नंबर दो, सब verb number one, subject number one, ये दो Clause आए हुए हैं। देखिए Clause में सब्जेक्ट और वर्ब का पेयर चलता है, तो दो क्लो दो पेयर हैं यानी दो Clause हैं, उन दो Clause को जोड़ने के लिए क्या आई हुई है यहाँ पे, Conjunction आई हुई है। ये वेयर जो है वो एक Conjunction है, रिलेटिव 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 एडवर्ब है, ये रिलेटिव एडवर्ब है, ये Conjunction का काम कर रही है। ओके, अब यहां पर हमें समझना क्या है, एक बार जरा कलर चेंज कर लेते हैं, फिर इन चीजों को समझते हैं। कहो जा भैया, अरे हाँ रेड कलर पे आते हैं। अभी हमें समझना क्या है भाई, जो समझना था adjectival clause, adjectival phrase, उन चीजों को समझते हैं। अब यहां पर आपके सामने देखा है, he has faced all the challenges like a man. भाई उसने चैलेंजेस को कैसे फेस किया, भाई एक मैन की तरीके से। कैसे फेस किया, एक मैन की तरीके से। ये जो चीज है वो किसको क्वालिफाई कर रही है, लाइक ए मैन। भाई इस चैलेंजेस को या इस फेस करने को, भाई फेस करने को क्वालिफाई कर रही है, ये इस फेस करने को क्वालिफाई कर रही है लाइक ए मैन। ये जो तीन वर्ड हैं वो इस फेस को क्वालिफाई कर रहे हैं। फेस क्या है, वर्ब है, जो वर्ब के बारे में बताएं उसको क्या कहते हैं, एडवर्ब कहते हैं। और ये जो वर्ड्स का एक समूह है, अब या तो इनको Phrase बोलेंगे या तो इनको Clause बोलेंगे। Clause बोलते हैं अगर इनके अंदर सब्जेक्ट होती अगर वर्ब होती, लेकिन यहां पर ना सब्जेक्ट है ना वर्ब है, तो इसलिए यहां पर इसको Phrase बोलेंगे। क्लियर हुआ? तो ये हो गया adverbial phrase, adverbial phrase, phrase of manner. भैया तरीका बताया गया है ना, तरीका बताया गया इसके अंदर, adverbial phrase of manner. I met him at the station. ये I met him कहां मिले भाई, एट the station, station पे मिले हम। I met him at the station, station पे मिले। अब ये जो एट the station है वो इस मेट के बारे में बता रहा है, मेट की जगह के बारे में बता रहा है। तो ये मेट क्या है, वर्ब है, वर्ब के बारे में बताए उसको क्या कहते हैं, एडवर्ब कहते हैं। अब बात करें, एडवर्ब तो है ये, लेकिन एडवर्ब में ये Phrase है या Clause? अरे सर ये Phrase है, क्योंकि इसके अंदर कोई भी यहाँ पर वर्ब नहीं है, सब्जेक्ट नहीं है। तो adverbial phrase of place, adverbial phrase of place. Clear हुआ? नेक्स्ट सेंटेंस पे चलते हैं, थर्ड सेंटेंस पे। I saw Rohan where we met yesterday. I saw Rohan where we met yesterday. भैया कहाँ देखा, जहां हम कल मिले थे। अरे कहाँ देखा, जहां हम कल मिले थे। भाई इस वेयर से लेकर, इस वेयर से लेकर ये यस्टरडे तक, ये पूरा का पूरा जो Clause है वो इस सो वर्ब के बारे में बता रहा है, नहीं बता रहा, बता रहा है। तो अगर ये जो वर्ब के हैं, सो एक क्या है, वर्ब है, और जो इस वर्ब के बारे में बता रहा है उसको क्या कहेंगे, एडवर्ब कहेंगे।
एडवर्ब कहेंगे। लेकिन ये बहुत सारे शब्द हैं, या तो इनको Phrase कहेंगे या इनको Clause कहेंगे। अरे सर इनको Clause बोलेंगे क्यों? क्योंकि इसमें मैट एक वर्ब आ रही है और वी यहाँ पे सब्जेक्ट आ रहा है, तो adverbial clause, adverbial clause of क्या बोलें इसको, टाइम बोलें, प्लेस बोलें, क्या बोलें इसको, प्लेस बोलेंगे क्योंकि जगह के बारे में बता रहा है, प्लेस। समझ में आया क्या है? अभी तक हमने क्या सीखा है कि Adverbial Phrase किसको कहते हैं, Adverbial Clause किसको कहते हैं, Adjectival Clause किसको कहते हैं, Adjectival Phrase किसको कहते हैं और कैसे हम इनको आइडेंटिफाई करेंगे। अभी तक यही चीजें हमने सीखी हैं और इस चीज का मुझे यूज करना है आगे चल के। ओके, अब देखो जरा डेफिनेशन जो आपके सामने है। अच्छा मैं एक बार इसको रफ कर देता हूँ, ये जो मैंने लिखा है यहाँ पर। ओके, और यहाँ पर हम एक बार फिर से इसको लिख देते हैं ताकि आप लोगों की चीज़ें याद रहें। देखिए ये जो चीज़ है वो आप लोगों को टेलीग्राम पे मिल जाएगी, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो adverbial, adverbial clause, adverbial clause of place है ये। ओके, अब यहाँ पर जरा डेफिनेशन देखो। Clause, Clause किसको कहेंगे? A group of words that includes a subject and a verb. अब समझ में आएगा ना, एक Clause इसको कहेंगे जिसके अंदर क्या हो, एक सब्जेक्ट हो और एक वर्ब हो। Phrase किसको कहेंगे? The group of words is called, the group of words is called phrase. मतलब वर्ड्स के ग्रुप को, वर्ड्स के ग्रुप को ही हम Phrase कहेंगे, उसके अंदर कोई सब्जेक्ट और कोई वर्ब नहीं आ रहा होगा। ओके, आगे चलते हैं। एक एक चीज जो मुझे अभी बतानी है कि क्यों ये सब चीजें हो रही हैं, इसलिए बता रहा हूं क्योंकि ये जो आपके सामने ना, ये हु हुम विच दैट, ये जो रिलेटिव Pronoun मैं करने वाला हूं, हु हुम विच दैट, ये जो चीजें हैं ये Adjectival Clause या Adjectival Phrase बनाने के काम आते हैं। समझो फिर से, जो रिलेटिव Pronoun हम करने वाले हैं ना, हु हुम विच दैट, ये जो चीजें हैं। अच्छा मुझे थोड़ा सा कलर चेंज करना पड़ेगा क्योंकि रेड कलर है और ये रेड कलर में सही से चलेगा नहीं। देखिए हु हुम विच दैट, ये रिलेटिव Pronoun होते हैं, ये जो रिलेटिव Pronoun है वो Adjectival Clause बनाने के काम आते हैं। अब ये जो चीजें हैं सर, और बाकी रिलेटिव Pronoun एक व्हाट भी होता है, व्हाट जो है वो Adjectival Clause बनाने के काम नहीं आता, वो कुछ और बनाने के काम आता है। इसलिए मैं चीजों को बता रहा हूं यहां पर। भाई क्यों बताया? क्योंकि भाई हम रिलेटिव Pronoun कर रहे हैं, उससे रिलेटेड मुझे कॉन्सेप्ट आप लोगों को कराना है और उसमें मुझे Clause और Phrase की जरूरत आ पड़ी, इसलिए मुझे Clause और Phrase आपको कराना पड़ गया। अब यहां पर क्यों बताना पड़ गया? क्योंकि जो रिलेटिव Pronoun है हु हुम विच दैट, वो Adjectival Clause बनते हैं। अब आगे चलता मैं आपको कहता अरे Adjectival Clause बन गया, सर कहते हैं Adjectival Clause क्या होता है, आपने तो बताया ही नहीं Adjectival Clause क्या होता है। अब मुझे लगता है कि आप लोगों को पता चल गया कि Adjectival Clause किसको कहेंगे। तो ये जितने भी है ना हु हुम विच दैट, ये Adjectival Clause बनाने के काम आते हैं। इनको हम एरर जब फाइंड आउट करेंगे, इस कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से यूज करने वाले हैं वहां पर। ये बेस है आप लोगों का।
ऐसा नहीं है कि चीजें ऐसी धक्के से हो रही हैं, ये बेस है, बहुत काम आने वाली चीजें हैं। एक बार और चलते हैं, एक और दो कुछ कॉन्सेप्ट हम कर लेते हैं, adjectival clause, adverbial clause, noun clause, phrase. अभी तक हमने Adjectival Adverbial देखे, थोड़ा बहुत Noun के बारे में भी जान लेते हैं। Noun का क्या होता है, देखिए आपके सामने जो तीन सेंटेंस हैं, इन तीनों को हम एक बार ब्रेक कर लेते हैं और ब्रेक करके समझते हैं इनको। I know how he escaped from that prison. I know, know क्या होगी यहाँ पे, वर्ब होगी। भाई कौन जानता है, मैं जानता हूं, सब्जेक्ट हो गया। हाउ क्या है, एडवर्ब है, ये एडवर्ब Conjunction का काम कर रहा है ये, ठीक है। यहाँ पे इंटेरोगेटिव भी एडवर्ब होती है, लेकिन अगर वहां पे क्वेश्चन मार्क होता तब कहते हैं, लेकिन यहाँ पर Conjunction के लिए काम कर रहा है, दो Clause को जोड़ रहे हैं, ये Conjunction होगी। ही सब्जेक्ट नंबर दो हो गया, एस्केप्ड मेन वर्ब नंबर दो हो गई, फ्रॉम Preposition हो गई, Preposition के बाद ये प्रिजन, प्रिजन यहाँ पर Preposition का ऑब्जेक्ट हो गया। दैट क्या है, इस प्रिजन के ऊपर डेमोन्स्ट्रेट करने वाला एक Adjective है, और वो भी कौन सा, डेमोन्स्ट्रेटिव Adjective. ओके, तो ये सेंटेंस कर लिया। I know how he escaped from that prison. Escaped का मतलब होता है भाग जाना। नेक्स्ट सेंटेंस पे आते हैं, how he escaped from that prison is a mystery. अब यहां पर देखो फिर से हाउ जो है वो यहां पर एडवर्ब है, Conjunction का काम कर रही है। अभी थोड़ा सा धैर्य रखो, चीजें कैसे कर रही हैं अभी क्लियर कराता हूं मैं आप लोगों को। ही यहां पे सब्जेक्ट हो गया, escaped main verb, from preposition, prison preposition का ऑब्जेक्ट, the article है, is main verb number, main verb number first होगी, ए आर्टिकल, मिस्ट्री, मिस्ट्री यहां पर क्या होगी, यहां पे, यहां पर मिस्ट्री हो जाएगा सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, ये हो गया मिस्ट्री यहां पर सब्जेक्ट, अरे क्या हो गया, एक मिनट, हाँ ये हो गया सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट जो सब्जेक्ट के बारे में बताए। अभी इतना ब्रेक कर लेते हैं, अभी बहुत सारी चीजें मुझे आप लोगों को बतानी है। थर्ड सेंटेंस पे आते हैं। She did not explain, she did not explain why she had left the job, why she had left the job. अब यहां पर अगर ब्रेक करें तो डिड यहां पर हो गया helping verb, explain main verb, ये एडवर्ब हो गया, एडवर्ब ऑफ नेगेशन इसको बोलेंगे क्योंकि नेगेटिव कर रहा है। शी यहां पर सब्जेक्ट हो गई, why she, Y यहां पर एडवर्ब हो गया, शी यहां पे फिर से सब्जेक्ट नंबर दो है, हैड हेल्पिंग वर्ब है, लेफ्ट मेन वर्ब है, लेफ्ट वर्ड जॉब, जॉब यहां पर ऑब्जेक्ट है, the article है। ओके, थोड़ा राइटिंग मुझे लगता है कि खराब है, सब धीरे धीरे इन चीज़ों को ठीक कर लेंगे, अभी थोड़ा सा काम चला लो, बात ही साथ साथ मैं बोलता भी जा रहा हूँ। अब यहाँ पर she did not explain why she had left the job. अब यहाँ पर तीनों के तीनों सेंटेंस तो हमने ब्रेक कर लिए हैं, थोड़ा सा अब चीज़ों को करते हैं। पहले सेंटेंस पे आते हैं, I know how he escaped from that prison. अभी थोड़ी देर पहले हमने वर्ब देखी थी, रीच और एंटर। मैंने बताया था ये दोनों जो वर्ब हैं वो कैसी हैं, वो ट्रांजिटिव वर्ब है। वो क्या है, ट्रांजिटिव वर्ब है। और इनके बाद इनका क्या आता है, ट्रांजिटिव वर्ब के बाद क्या आता है, ऑब्जेक्ट आता है। इनके बाद क्या आता है, इनका ऑब्जेक्ट आता है। ऐसे ही ये जो नो वर्ब है वो भी एक ट्रांजिटिव वर्ब है। अगर नो एक ट्रांजिटिव वर्ब है तो नो के बाद क्या आएगा, एक ऑब्जेक्ट आना जरूरी है। अब पूछोगे सर कैसे पता आपको नो एक ट्रांजिटिव वर्ब है? अरे बिल्कुल सिंपल ना तरीका मैं आप लोगों को बताता हूँ। फिर से गायब हो गया क्या ये? एक तो ये कभी कभी बीच में गायब हो जाता है। हाँ, नो एक ट्रांजिटिव वर्ब है, ये मुझे कैसे पता चला? कैसे पता चला? पढ़ने से। भैया रीडिंग करो, ठीक है, ट्रिक नहीं काम आती है, रीडिंग जितनी आप प्रैक्टिस करोगे उतना ही बेनिफिशियल होगा आप लोगों के लिए इंग्लिश को समझना। तो यहां पर नो एक ट्रांजिटिव वर्ब होगी, ओके। और वैसे भी टेंशन ना लो, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट जो वर्ब है मैं आप लोगों को बता दूंगा धीरे धीरे। पता नहीं मैं क्या क्या यहां पर लगाए बैठा हूं, खिचड़ी पका के बैठा हूं, ओके। नो एक ट्रांजिटिव वर्ब होगी। अब नो के बाद हमें क्या चाहिए, एक सब्जेक्ट चाहिए। अब थोड़ा कलर चेंज करने की बारी आ गई है क्योंकि करामाती करना है हमने को कुछ। तो नो एक ट्रांजिटिव वर्ब होगी, अब एक ट्रांजिटिव वर्ब होगी तो अब इसके लिए एक ऑब्जेक्ट चाहिए। अब जरा यहां पर इस सेंटेंस को पढ़ो, I know how he escaped from the prison, I know how he escaped from the prison, that prison. मुझे बताओ इस नो वर्ब के लिए ऑब्जेक्ट बनेगा कौन? क्या ये हाउ बनेगा, या ही बनेगा, या एस्केप्ड बनेगा, या फ्रॉम बनेगा, या दैट बनेगा, या प्रिजन बनेगा? इस नो वर्ब का ऑब्जेक्ट बनेगा कौन? ये वाली इंपॉर्टेंट चीज है। अरे सर इस नो वर्ब का जो ऑब्जेक्ट है वो ये पूरी की पूरी बात बनेगी। भाई मैं जानता हूं, क्या जानता हूं? अरे वो जेल से कैसे भागा ये मैं जानता हूं। ये जानने का क्या है, पूरी की पूरी बात जानना। ये पूरी की पूरी बात जानना, यानी ये जो नो वर्ब का जो ऑब्जेक्ट है वो पूरी की पूरी बात, यानी पूरी की पूरा Clause बन गया, तो यानी ये एक Noun Clause कहलाएगा। क्यों? क्योंकि इस नो वर्ब का ये ऑब्जेक्ट बनेगा, क्योंकि ये अब ऑब्जेक्ट है। आई बात समझ में? ये ऑब्जेक्ट का काम कर देगा, और ऑब्जेक्ट का काम कर देगा तो ऑब्जेक्ट का तो आपको पता ही है, तो Noun का काम करना है या तो Pronoun का काम करना होता है ऑब्जेक्ट का। तो इसको Pronoun तो बोल नहीं सकते क्योंकि Pronoun Clause होते नहीं है, होते Noun Clause हैं, इसलिए इसको Noun Clause बोलेंगे। Clause क्यों बोलेंगे? क्योंकि इसके अंदर वर्ब भी आ रही है और सब्जेक्ट भी आ रहा है। क्लियर? अगला सेंटेंस देखो, how he escaped from that prison is a mystery. अब यहां पर आप देखो जरा, ये मिस्ट्री जो है वो एक सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है। अभी जैसे मैंने बताया ना, अभी जो पिछले सेंटेंस में हमने देखा था कि प्रिजन जो एक सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आया हुआ था, कौन सा था?
कजन वाला, the boy who is waiting outside is my cousin. जो कजन था वो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट था, और आपको पता है सब्जेक्ट और सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट तो दोनों सेम होते हैं। अरे कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या होता है? बताना ना सब्जेक्ट के बारे में, क्योंकि इसके पीछे सब्जेक्ट लिखा हुआ है तो सब्जेक्ट के बारे में बताएगा। अब मुझे ये बताओ इस मिस्ट्री का सब्जेक्ट कौन है? सोचो जरा, इस मिस्ट्री का सब्जेक्ट कौन है? क्या ये प्रीजन है इस मिस्ट्री का सब्जेक्ट? क्या फ्रॉम है, या एस्केप्ड है, या ही है, या हाउ है? भाई क्या है रहस्य? क्या वो जेल रहस्य है, या उसका भागना रहस्य है, या पूरी की पूरी बात रहस्य है? अरे पूरी की पूरी बात रहस्य है। ये पूरी की पूरी बात जो है वो एक रहस्य है। इस वर्ब को अपना सब्जेक्ट चाहिए, इस वर्ब को अगर अपना सब्जेक्ट चाहिए तो कुछ ना कुछ तो लेना पड़ेगा ना। एक तो ये चीज, अब यहाँ इसका सब्जेक्ट बनेगा कौन? इस इस वर्ब का तुम्हें सब्जेक्ट तो बनाना पड़ेगा। अब इसका सब्जेक्ट बनेगा कौन? जो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट के लिए यहाँ पर आया हुआ है, मतलब कि ये जो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट जिसके बारे में आया हुआ है वो बनेगा। अभी आया किसके लिए? इस पूरी की पूरी बात के लिए। ये है आपके सामने सब्जेक्ट। अगर ये सब्जेक्ट बन रहा है इस वर्ब के लिए सब्जेक्ट बन रहा है तो इसको हम क्या बोलेंगे? Noun. अब पूरी बहुत सारे शब्द हैं यहाँ पर, इसलिए इसको बोलेंगे Noun Clause. Noun Phrase बोलेंगे नहीं क्योंकि इसके अंदर सब्जेक्ट और वर्ब आए हुए हैं। नेक्स्ट सेंटेंस में चलते हैं। She did not explain, she did not explain why she had left the job. भाई उसने एक्सप्लेन नहीं किया, उसने एक्सप्लेन नहीं किया, उसने क्या एक्सप्लेन नहीं किया कि उसने जॉब क्यों छोड़ी, उसने ये एक्सप्लेन नहीं किया। ये एक्सप्लेन जो है ये भी एक ट्रांजिटिव वर्ब है, ये भी कि एक ट्रांजिटिव वर्ब है। फिर से वही बात, अरे सर आपने कैसे पता किया? ये रहा इलाज आपके सामने, पढ़ने से पता चलता है, जितनी रीडिंग करोगे तभी पता चलेगा। ये जो एक्सप्लेन है वो एक ट्रांजिटिव वर्ब है। अब ट्रांजिटिव वर्ब कहेगी कि लाओ मेरे लिए ऑब्जेक्ट लेके आओ, भैया वो एक्सप्लेन क्या करेगी? She did not explain, she did not explain what. भाई ये एक्सप्लेन नहीं किया उसने, उसने जॉब क्यों छोड़ी? ये पूरी की पूरी बात जो है वो इस एक्सप्लेन वर्ब का ऑब्जेक्ट के तौर पे काम कर रही है, तो ये ऑब्जेक्ट बन गया। और ऑब्जेक्ट बनने की पावर किसके पास होती है? Noun के पास या Pronoun के पास। अब इसको Noun बोलेंगे क्योंकि बहुत सारे वर्ड हैं, अब बहुत सारे वर्ड हैं तो इसको Noun Clause कहेंगे हम, क्योंकि इसमें सब्जेक्ट भी आ रहा है और वर्ब भी आ रही है। ये सारा का सारा जो तामझाम है वो मैंने क्यों किया है? जस्ट because of आप लोगों को बता सकूं, ये जो हु होता है, ये जो व्हाट हो, ये हु होता है, हुम होता है, दैट होता है, विच होता है, ये जो चीजें होती हैं, ये रिलेटिव Pronoun, ये Adjectival Clause बनाने के काम आती हैं। लेकिन ये जो व्हाट होता है ना, व्हाट महाशय, ये कुछ और ही बनाता है। इस रिलेटिव Pronoun को समझाने के लिए मुझे ये adjectival, Adverbial, Noun Clause, ये सब चीजें मुझे करवानी पड़ रही हैं। आई बात समझ में क्या किया है हमने Adjectival, Adverbial, Noun. एक बार फिर से छोटी सी रिवीजन हम कर लेते हैं कि एडजेक्टिव किसको कहेंगे और ब्लैक कलर में करते हैं। Adjective, Adjective देखो, adjective is equal to adjectival phrase, adjectival clause. Adjective उसे कहेंगे अगर एक शब्द किसी Noun के बारे में बता रहा है। Adjectival Clause उसको कहेंगे बहुत सारे शब्द उस Noun के बारे में बता रहे हैं अगर उसमें Verb या सब्जेक्ट आ रही है। Adjectival Phrase उसको कहेंगे जिसके अंदर सब्जेक्ट और Verb नहीं आ रहे हैं और कुछ शब्द मिलके एक Noun या Pronoun के बारे में बता रहे हैं। सेम Adverb की बात आ जाएगी। Adverb is equal to adverbial phrase, adverbial clause. Noun is equal to noun clause और Noun Phrase. आई बात समझ में? ये थी आज की video जिसके अंदर हमने adjectival clause, adverbial clause and noun clause, phrase, ये सारी चीजें हमने देखी हैं। इनका यूज कहाँ करेंगे, अगली video के अंदर हम इन सब चीजों का यूज करने वाले हैं। Video अगर समझ में ना आई हो तो दोबारा देखो, कोई डाउट है तो कमेंट में लिखो। Video की पीडीएफ चाहिए तो वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया मिल जाएगा, वहां से जाके आप लोग इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। क्लियर? और साथ ही साथ अगर Video पसंद आई है तो भैया क्या करो, जो लाल वाला बटन है उसको रंग उड़ा दो, मतलब समझ रहे हो, उसको सब्सक्राइब कर दो, Video को आ, मतलब लाइक कर लो, और कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो Video को और शेयर, Video को और साथ ही साथ चैनल को शेयर भी कर सकते हो। क्लियर? तो बस आज के लिए इतना ही था। जल्द ही अगले कॉन्सेप्ट में मिलते हैं जिसके अंदर हम रिलेटिव Pronoun that को करेंगे। Thank you for watching this video.